Hello everyone, welcome to Nikhaar fashion villa. तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ जो है बहुत ही खूबसूरत टॉप की cutting stitching शेयर करने वाली हूँ। तो उसके लिए ये मैंने डेढ़ मीटर जारजट का fabric लिया है। इसको मैंने इस तरीके से लंबाई में एक बार फोल्ड किया है। अभी इसको मैं एक बार और चौड़ाई में फोल्ड करूँगी। तो ये हमारे fabric की अभी चार तय हो गई है। तो अभी देखिए ऊपर की तरफ हमारी बंद वाली साइड है और इस साइड भी हमारी बंद वाली साइड है और ये हमारी खुली वाली साइड है और नीचे की तरफ भी हमारी खुली वाली साइड है। तो अभी मैं टॉप की लेंथ लूँगी। तो टॉप की लेंथ मेरी तैयार 25 इंच आएंगी, तो मैं एक इंच एक्स्ट्रा लेके 26 इंच पर एक मार्किंग करूँगी। तो 26 इंच पर मार्किंग करने के बाद अभी शोल्डर जो है हम सेवन इंच लेंगे इस तरीके से ऊपर की तरफ, और आर्म होल भी मैं सेवन इंच लूँगी। और चेस्ट का मार्किंग जो भी आपकी चेस्ट हो उसको आपने फोर से डिवाइड करके एक इंच उसमें प्लस कर देना है। तो मेरा चेस्ट राउंड थर्टी सिक्स है, तो उसको फोर से डिवाइड किया नाइन इंच, उसमें एक इंच प्लस करेंगे तो टेन इंच पर मैं एक मार्किंग कर दूंगी। तो अभी हम देखिए ऊपर की लाइन को इस तरीके से आर्मोल की लाइन से सीधा कर लेंगे। तो ये हमारे आर्मोल की मार्किंग भी हो गई है। और जो अभी ये fabric है साइड वाला, ये हमारे स्लीव्स हो जाएंगी। ये देखिए, ये जो भी आपका fabric आ रहा हो वो आपकी स्लीव्स हो जाएंगी इसी में। तो अभी जो है मैं नेक का मार्किंग करूँगी। तो नेक की चौड़ाई जो है मैं साढ़े तीन इंच ले रही हूँ। तो साढ़े तीन इंच पर एक निशान लगा के नेक की लंबाई जो है मैं वो पाँच इंच ले रही हूँ। तो इस तरीके से पाँच इंच पर निशान लगा के हम नेक का शेप दे देंगे। तो मैं इसमें राउंड शेप दे रही हूँ। तो आगे पीछे का नेक हम सेम ही ले रहे हैं। तो अभी देखिए जो ये ऊपर हमारी स्लीव्स की साइड है वहाँ से हम नीचे की साइड को इस तरीके से जो है राउंड शेप दे देंगे। तो इस तरीके से मैं निशान लगाऊंगी, ये देखिए तिरछे में। तो इस निशान को डॉट डॉट करते हुए हम नीचे से राउंड शेप दे देंगे पूरे में। तो ये राउंड शेप देने के बाद जहाँ हमने देखिए फिटिंग का निशान लगाया है वहाँ से हम तिरछे में इस तरीके से एक लाइन बनाएंगे। तो ये हमारे साइड की स्लीव्स की फिटिंग हो जाएंगी। तो हमें इसको कट नहीं करना है, जो ये राउंड शेप है उसको, और ये हमारे गले को कट करना है। तो इस तरीके से पहले मैं राउंड को कट कर लूँगी अपने जो टॉप का राउंड लिया हमने। और अभी जो है मैं गले के शेप को भी कट कर लूँगी एक साथ। तो ये मैंने गले के शेप को भी कट कर दिया है। अभी आपको मैं ये टॉप खोल कर दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा सर्कल में इस तरीके से कटिंग हो गया है टॉप। तो अभी जो ये हमारे इस साइड की मार्किंग है, ये देखिए हमारे जो स्लीव्स की मार्किंग है, अभी हम इस तरफ करेंगे। तो पहले हम इस मार्किंग को इस तरीके से डार्क कर लेते हैं। अभी हम fabric को फोल्ड करेंगे।
और इस पर हाथों से इस तरीके से डेप डेप करेंगे तो हमारा मार्किंग जो है इस तरफ भी आ जाएगा। तो अभी चौक से जो है इधर भी हम मार्किंग को डार्क कर लेते हैं। तो ये हमारी दोनों तरफ मार्किंग आ गई है और ये देखिए हमारा 20 इंच आ रहा है तैयार फिटिंग का निशान। तो ये हमारी टॉप की कटिंग हो गई है। अभी हम इसकी stitching करेंगे। तो बहुत ही इजी है ये, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। तो अभी देखिए हम अपने नेक को कट करेंगे सर्कल में। तो हमने ये फोर फोल्ड कपड़ा लिया है, ये दो ये दोनों साइड बंद है और इसी तरीके से हम अपने नेक को रखेंगे और पहले जो है हम चौक की मदद से नेक का मार्किंग कर देंगे सर्कल में। और ये नेक का मार्किंग होने के बाद अभी देखिए हम इसमें पट्टी पर जो है डेढ़ इंच का मार्जिन लेंगे बाहर की तरफ। तो मैंने आपको एक पिछले वीडियो में भी जो रितु मैम स्टाइल में टॉप बनाया उसमें भी मैंने आपको बताया था कि हमें जो है क्रॉस पट्टी नहीं लगाना है, इसी तरीके से नेक की पट्टी लगाना है। बहुत ही फिनिशिंग से ये बन के तैयार होती है। तो अभी देखिए हम नेक की पट्टी को कट कर लेंगे इस तरीके से। तो अभी मैं आपको इसको खोल के दिखाती हूँ। ये देखिए अभी हम इसके साइड को फोल्ड कर देंगे इस तरीके से। तो उससे पहले ये देखिए हम पहले अपने नेक का सामने का सेंटर लेंगे। तो सेंटर से हमने ढाई इंच पर एक निशान लगाना है। तो इस निशान को हम सीधा कर लेंगे। तो हम अपने नेक में कट देंगे सामने की तरफ ढाई इंच का। तो अभी मैंने ये पट्टी लिया है डेढ़ इंच की। तो इसको हम सेंटर में अपना नेक का ये रखेंगे जहाँ मार्किंग किया है हमने। तो अभी जो है हम दो सिलाई लगा देंगे। तो हमें बीच में जो है दो सूत का मार्जिन रखना है, जितना हमारे टेप की दो लाइन रहती है उतना मार्जिन लेते हुए हमने अब इस मार्जिन को कट कर लेना है बीच में से। और अभी हम पट्टी की साइड मार्जिन करते हुए एक टॉप स्टिच लगा देंगे इस तरीके से। तो ये देखिए हमने टॉप स्टिच लगा दिया है। अभी हम इसको अंदर की तरफ में पट्टी को फोल्ड कर देंगे इस तरीके से, डबल फोल्ड। तो ये हमारे बहुत ही फिनिशिंग से जो है कट बन के आ जाएगा हमारे गले के सेंटर में। तो इस तरीके से हमने ये पट्टी में सिलाई लगा देना है। तो अभी इसका एक्स्ट्रा मार्जिन हम कट कर लेंगे। और ये देखिए हमारे कितना फिनिशिंग से कट पलट के आया है। अभी हम अपने गले की पट्टी को देखिए बाहर की तरफ से एक सिंगल फोल्ड कर देंगे इस तरीके से, जो हमारी पट्टी का राउंड है पूरा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अभी देखिए हम पट्टी के सेंटर को कट करेंगे इस तरीके से और यहाँ से जो है एक फोल्ड लगा देंगे। ये दोनों मुंह पर हमने फोल्ड लगा लिया है। अभी हम गले की पट्टी को इस तरीके से रखेंगे एक किनारे पर और पूरे राउंड में जो है हम गले की पट्टी अटैच कर देंगे। तो हम इस पट्टी में जो है डोरी अटैच करेंगे तो ये हमारा नेक जो है बहुत ही खूबसूरत बन के तैयार होगा।
तो अगर आप चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कीजिए ताकि मैं जो भी नए वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो देखिए हम पूरे राउंड गले में इस तरीके से अपनी पट्टी को सेट कर देते हैं और ये हमारे पीछे का सेंटर आ गया है राउंड का, जो हमारा पीछे का नेक है। तो ये देखिए पट्टी लगाने के बाद अभी हम इसमें नोचिस लगा देंगे और मार्जिन हम पट्टी की तरफ करते हुए एक टॉप स्टिच लगा देंगे। तो ये देखिए टॉप स्टिच लगाने के बाद अभी हम पट्टी को इस तरीके से पीछे की तरफ फोल्ड करके पूरे राउंड शेप में सिलाई लगा देंगे। तो ये हमारा पट्टी का मुंह खुला रहेगा सामने की तरफ डोरी लगाने के लिए। तो देखिए अभी हम पूरे राउंड शेप सिलाई लगा देंगे और ये सिलाई लगाते हैं तब तक आप वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और रोज़ाना नए नए डिज़ाइन सीखने के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए। तो ये देखिए हमने नेक पर पट्टी कंप्लीट कर ली है। ये हमारा जो मुंह खुला है इसमें हमारी डोरी आ जाएंगी। तो अभी जो है हम अपनी टॉप को जो है फोल्ड कर देते हैं पूरी हमारी साइड से लेके पूरे सर्कल में। तो इस तरीके से हम बारीक डबल फोल्ड करेंगे। तो आप चाहो तो इसमें पिको भी कर सकते हो। तो मैं इसमें बारीक सा डबल फोल्ड कर देती हूँ। तो ये जॉर्जेट के फैब्रिक में आसानी से डबल फोल्ड हो जाता है और फिनिशिंग से भी हो जाएगा। तो ये देखिए मैं इस तरीके से पूरे जो है अपने टॉप को फोल्ड कर दूँगी और ये टॉप बहुत ही आसानी से बन जाता है, इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। और इस टॉप को जो आप जीन्स के साथ में वेयर कीजिए बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो ये देखिए इस तरीके से हम पूरे टॉप को फोल्ड कर देते हैं। तो ये मैंने टॉप को फोल्ड कर दिया है। अभी देखिए ये जो हमारी मार्किंग है स्लीव्स की, यहाँ पर हम इस तरीके से तिरछे में सिलाई लगा देंगे। तो ये जो हमारे स्लीव्स का भी शेप आ जाएगा इसी टॉप में। तो ये हमारी एक साइड सिलाई लग गई है, ऐसे ही हम दूसरे साइड में भी सिलाई लगा देंगे। तो ये हम दूसरे स्लीव्स में भी सिलाई लगा लेते हैं। तो इस टॉप की कटिंग भी बहुत इजी है और इसको स्टिच करना भी बहुत इजी है, तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए हमने इधर भी सिलाई लगा दिया है। तो ये हमारी टॉप में सिलाई लग गई है। अभी देखिए ये दोनों तरफ हमारी सिलाई कंप्लीट हो गई है और ये सिलाई हमारे सीधी तरफ ही लगती है। तो अभी हम इसमें डोरी लगाएंगे। तो ये मेरे पास मल्टी कलर की डोरी है। तो इस डोरी को देखिए हम एक पिन लेंगे और इस पिन को जो है डोरी में पहले इस तरीके से लगाएंगे। और अभी हम अपने गले की जो पट्टी में हमने गैप छोड़ा है पिन डालने के लिए, तो अभी हम इस डोरी को जो है पूरे अपने राउंड गले में इस तरीके से लगा लेंगे अंदर की तरफ।
तो हमें पिन की मदद से इस तरीके से निकालना है, जैसे हम अपने पैंट और पजामे वगैरह में जिस तरीके से डोरी लगा, डालते हैं, उसी तरीके से हमें इसमें भी डोरी निकालना है एक साइड से दूसरी साइड। तो ये हमने डोरी निकाल लिया है, अभी हम डोरी को बराबर एडजस्ट कर लेंगे। तो ये देखिए हमने दोनों गले इसीलिए सेम काटे थे ताकि हम इसको डोरी को जो है इस तरीके से छोटे बड़े गले में एडजस्ट कर सकते हैं। तो अभी हम इसमें ट्रायंगल बना लेते हैं डोरी में और ये देखिए हमारा टॉप कंप्लीट हो गया है बनके और ये हमारा टॉप कितना खूबसूरत लग रहा है। तो आप भी ज़रूर ये टॉप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और मेरे चैनल पे और भी खूबसूरत से डिज़ाइन है और कटिंग स्टिचिंग के वीडियो भी है, तो आप उन वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा और आप भी घर बैठे आसानी से जो है कटिंग और स्टिचिंग सीखिए। तो अभी देखिए मैं आपको इस टॉप को जो है वेयर करके भी दिखाऊंगी कि इसका लुक कितना प्यारा आ रहा है। तो ये देखिए मेरा टॉप का लुक कितना खूबसूरत और कितना स्टाइलिश लग रहा है। तो देखिए कंफर्टेबल भी है, मैंने हाथ ऊपर करके भी आपको दिखाया है। और ये इसका जो है फ्लेयर बहुत ही अच्छा आया है क्योंकि हमने इसमें जॉर्जेट का fabric लिया है। तो ऐसे ही डिज़ाइन सीखने के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक.